Good morning to all of you in today's lecture of valve selection criteria. आज के इस लेक्चर में बेसिकली मैं आपको ये बताऊंगा कि Valves को सेलेक्ट करने से पहले कौन-कौन सी मेजर पॉइंट्स हैं जो एटलीस्ट आपको अपने माइंड में रखने हैं ताकि आपका सिलेक्शन जो है वो प्राइमा फेसी गलत ना हो। So before starting today's lecture, अगर आपको मेरे लेक्चर्स अच्छे लगते हैं तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और जितना ज़्यादा पॉसिबल है उतना ज़्यादा दूसरों से शेयर कीजिए। मेरे इस लेक्चर के PDF का लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में डाल दूंगा, जिसको भी ये डाउनलोड करना है वहाँ पे जाके इजीली डाउनलोड कर सकता है। सो, सबसे पहले हम बात करते हैं बॉल, बॉल वॉल्व की। बॉल वॉल्व के केस में बीच में एक वॉल्व रहता है जिसमें ओपनिंग होती है जो हैंडल व्हील की हेल्प से रोटेट होता है। ये आप इस एनिमेटेड डायग्राम से इजीली समझ सकते हैं। इसको बेसिकली यूज़ किया जाता है on off function. On off function means either fully closed और फुली ओपन, बट इसको थ्रॉटल करके नहीं प्रेफर करते हैं। अगर हम इसके एडवांटेजेस की बात करते हैं तो इसका एडवांटेज होता है कि इसके जो ऊपर ये जो बॉल है बीच में, इसके ऊपर अलग-अलग तरीके की कोटिंग्स मार्केट में अवेलेबल हैं, जिसकी वजह से इसको कोरोसिव एटमॉस्फेयर्स में और हाई प्रेशर और टेम्परेचर की रेंजेस में काफ़ी ज़्यादा प्रेफर किया जाता है। इसमें हम काफ़ी ज़्यादा फ्लो कैपेसिटी भी हैंडल कर सकते हैं एंड टाइट सीलिंग इसके केस में पॉसिबल है जहाँ पे टॉर्क मेरे को काफ़ी कम लगता है वॉल को रोटेट करने के लिए। इसका डिसएडवांटेज जो मैंने आपको पहले बताया, पुअर थ्रॉटलिंग, और ये जहाँ पे भी आपकी स्लरी है वहाँ पे नहीं प्रेफर किया जाता है because slurry इस बॉल के ऊपर की कोटिंग्स के ऊपर बैठ के उसको बेसिकली डैमेज कर देती है। अब हम बात करते हैं गेट वॉल्व। याद रखिएगा कि गेट वॉल्व का भी same on and off function है। इसके केस में बेसिकली एक गेट रहता है जिसको आपका हैंडल व्हील की हेल्प से ऊपर और नीचे कर सकते हैं। इसके हम एडवांटेजेस की बात करते हैं तो it can be used for steam duties. Steam duties में गेट वॉल्व काफ़ी ज़्यादा प्रेफर किए जाते हैं। इनको हम वाटर ड्यूटीज़ में इवन अपने प्रोसेसेस में भी यूज़ कर सकते हैं। इसके केस में मेरे को हाई फ्लो कैपेसिटी मिलती है, बट इसका अगर डिसएडवांटेज की बात करूं तो इसका सेम डिसएडवांटेज है कि इसके केस में थ्रॉटलिंग काफ़ी इफेक्टिव नहीं होती है। अगर हम बात करते हैं प्लग वॉल्व की, तो प्लग वॉल्व को भी same on and off conditions में यूज़ किया जाता है। इसके भी केस में प्लग के ऊपर अलग-अलग तरीके की कोटिंग्स अवेलेबल हैं जिसकी वजह से हम इसको कोरोसिव एटमॉस्फेयर्स में और various range of pressure and temperatures में इजीली यूज़ कर सकते हैं। अगर हम इसके डिसएडवांटेजेस की बात करते हैं तो इसमें थ्रॉटलिंग अच्छी नहीं होती है। जो इसका यूज़ है वो प्रेशर और टेम्परेचर कंडीशंस जो इसके ऊपर वॉल्व के ऊपर कोटिंग है उसके हिसाब से ही हो सकता है। थर्ड वन is कि जब ये वॉल्व ओपन कंडीशन में भी रहता है तो भी ये लाइन में काफ़ी ज़्यादा प्रेशर ड्रॉप क्रिएट करता है।
Next one is basically check valve. Check valve या फिर एनआरवी। इसको basically only one directional flow, जहाँ पे मेरे को एक ही डायरेक्शन में फ्लो चाहिए वहाँ पे यूज़ किया जाता है। इस डायग्राम को आप गौर से देखिए, ये आपका चेक वॉल्व है। जब यहाँ से वाटर का फ्लो आएगा तब ये ओपन होगा, अदरवाइज ये आपका अपने आप क्लोज हो जाएगा। It is used for wide range of pressure and temperature. इसके केस में जो प्रेशर ड्रॉप होता है वो काफ़ी कम होता है जब ये वॉल्व ओपन केस में होता है। एंड इसके भी केस में यहाँ पे ये जो वॉल्व है इसके ऊपर काफ़ी तरीके की कोटिंग्स अवेलेबल है, जिसकी वजह से इसको वाइड रेंज ऑफ टेम्परेचर और प्रेशर में यूज़ कर सकते हैं। इसके जो मेजर एंड डिसएडवांटेजेस की बात करें तो इसका मेजर डिसएडवांटेज ये है कि इसको हम क्रिटिकल ड्यूटीज़ में रिलायबल नहीं मानते हैं, because कई बार ऐसा रहता है कि ये जो आपका ये वॉल्व का ये वाला पोर्शन है जो सीट है, इसमें कई बार कुछ मटेरियल फंस जाता है तो ये पूरी तरीके से क्लोज नहीं होता है, तो कई केसेस में इसको रिलायबल नहीं भी माना जाता है। It is non suitable for reciprocating pump discharge, because गलती से भी अगर ये वॉल्व ओपन नहीं रहा, क्लोज रह गया, तो वो आपकी पूरी की पूरी पाइपलाइन को फाड़ देगा, because आपका रेसिप्रोकेटिंग पंप एक एक कांस्टेंट प्रेशर आपकी पाइपलाइन में देता रहेगा। इसलिए ये इसके दो मेजर डिसएडवांटेज हैं जो आपको पता होना चाहिए। अब हम बात करते हैं बटरफ्लाई वॉल्व। बटरफ्लाई वॉल्व ये देखिए, ये पाइपलाइन के बीच में इस तरीके से आपका परपेंडिकुलर में वॉल्व लगा हुआ है, ऊपर आपका हैंडल व्हील दिया जिसकी हेल्प से ये बिल्कुल सेंटर में ऐसे घूम जाता है। इसका फंक्शन बेसिकली इसको ऑन ऑफ के लिए यूज़ किया जाता है, बट कभी-कभी हम इसको थ्रॉटल में भी प्रेफर करते हैं। इसको बेसिकली आपने काफ़ी जहाँ पे हायर फ्लो रेट्स की ज़रूरत होती है, चाहे वो गैस हो, चाहे लिक्विड हो या फिर स्लरी हो, आपने इसको बड़ी पाइपलाइंस में ही मेजरली देखा होगा। ये चीप पड़ता है, इसका जो डिज़ाइन होता है वो काफ़ी स्लिम होता है, अलग-अलग तरीके की कोटिंग्स ये सेंटर पोर्शन के ऊपर अवेलेबल है। इसके केस में जो प्रेशर ड्रॉप होता है वो काफ़ी कम होता है और इसका मेंटेनेंस कॉस्ट भी काफ़ी कम आता है। सो, अगर आपके पास में हायर साइज़ की पाइपलाइंस हैं तो वहाँ पे बेसिकली बेटर बटरफ्लाई Valves ज़्यादा प्रेफर किए जाते हैं। इसका जो मेजर डिसएडवांटेज ये होता है कि ये अगर आपकी पाइपलाइन का साइज़ काफ़ी कम है तो वहाँ पे फ्लो को काफ़ी रिड्यूस कर देता है और इसको ऑपरेट करने के लिए काफ़ी ज़्यादा टॉर्क की ज़रूरत पड़ती है। एंड वो स्लरी एप्लीकेशंस के केस में ये जो इसकी वॉल के ऊपर कोटिंग होती है वो डैमेज होने के चांसेस होते हैं। अब हम बात करते हैं Diaphragm valve. Diaphragm valve के केस में ये देखिए, ये डायफ्राम यहाँ पे है, जब यहाँ पे फ्लो आया उस फ्लो के हिसाब से ये डायफ्राम ऊपर की तरफ मूव होगा और लिक्विड आगे की तरफ फ्लो करता हुआ चला जाएगा।
इसको बेसिकली हम वहाँ पे प्रेफर करते हैं जहाँ पे मेरे को थ्रॉटलिंग करनी है, मीन्स जहाँ पे मेरे को फ्लो को कंट्रोल करना है, और ऑफ ऑन कंडीशंस में भी यूज़ करते हैं, बट थ्रॉटलिंग के लिए इसको मेजरली प्रेफर किया जाता है। इसके भी केस में यहाँ पे ये जो, जो ये सीट होती है, जो ये डायफ्राम होता है, उसके ऊपर अलग अलग तरीके के मटेरियल्स के वो डायफ्राम अवेलेबल हैं, जिसकी वजह से हम उनको कोरोसिव एटमॉस्फेयर्स में भी इजीली यूज़ कर सकते हैं। इसको वहाँ पे प्रेफर किया जाता है जहाँ पे लीकेज मेरे को पूरी तरीके से अवॉइड करना है। इसका मेन डिसएडवांटेज ये होता है कि डायफ्राम के मटेरियल के ही हिसाब से इसके टेम्परेचर और प्रेशर की लिमिट की आपको इसको कहाँ पे यूज़ करना है वो बेसिकली डिसाइड होती है। Next one is basically globe valve. ये वॉल्व काफ़ी इंपॉर्टेंट रोल प्ले करता है। इसके केस में ये देखिए, ये ग्लोब जैसा रहता है। ये देखिए आप इसका डायग्राम देखिए अंदर, ये देखिए ये इस तरीके से यहाँ पे रहता है, ये इस तरीके से ये बीच में ये कट जैसा रहता है, उसके अंदर ये जब आप ऊपर हैंडल व्हील घुमाएंगे तो ये ग्लोब जाके इसके बीच में आपका बैठ जाता है। इसको सबसे बेस्ट प्रेफर किया जाता है फॉर थ्रॉटलिंग। तो याद रखिएगा, अगर आपको कहीं पे भी प्रोसेस में थ्रॉटल करके ऑपरेट करना है तो वहाँ पे globe valve is the most useful one. इसको बेसिकली आपने स्टीम की लाइंस में देखा होगा जहाँ पे आपको फ्लो को कंट्रोल करना है, या फिर आपने वाटर की भी लाइंस में देखा होगा, बट जहाँ पे भी आपको थ्रॉटल करके काम करना है वहाँ पे आप इसको प्रेफर करोगे। इसके मेजर एडवांटेजेस की बात करते हैं तो ये wide range of pressure and temperatures में यूज़ किया जा सकता है। इसकी जो प्रिसाइज थ्रॉटलिंग होती है और इसकी हेल्प से हम एक्यूरेट फ्लो कंट्रोल्स कर सकते हैं। बट इसका जो डिसएडवांटेज होता है वो ये होता है कि इसके केस में सीवी जो आपका कोएफिशिएंट ऑफ फ्लो है वो काफ़ी कम मिलता है, because आप देखिए जब ये वॉल नीचे की तरफ बैठता है तो दोनों के बीच में स्पेस काफ़ी, ये देखिए स्पेस काफ़ी कम हो जाती है, तो इसलिए कोएफिशिएंट ऑफ फ्लो यहाँ पे काफ़ी कम होता है। इसकी वजह से इसके केस में प्रेशर ड्रॉप भी काफ़ी ज़्यादा मिलता है एंड ये काफ़ी एक्सपेंसिव होता है with comparison to other valves. Now knife and gate valve, ये इसमें ये देखिए ये अंदर ये चाकू के जैसा लगा हुआ है, ये जैसे ही आप इसको हैंडल व्हील को घुमाएंगे ये वॉल नीचे की तरफ जाएगा और ये बंद हो जाएगा। इसको बेसिकली वहाँ पे यूज़ किया जाता है जहाँ पे लार्जर पाइपलाइंस होती हैं और इसको जहाँ पे भी आपकी सॉलिड चार्जिंग होती है वहाँ पे भी हम इसको प्रेफर करते हैं, जहाँ पे आपकी सॉलिड की या फिर पाउडर की चार्जिंग होती है। और इसका मेजर डिसएडवांटेज ये है कि it is not a perfect leak proof valve, ये इसका सबसे बड़ा डिसएडवांटेज होता है। अब हम बात करते हैं नीडल वॉल्व की। तो याद रखिएगा कि नीडल वॉल्व को बेसिकली वहीं पे यूज़ किया जाता है जहाँ पे थ्रॉटलिंग की ज़रूरत होती है, बट इसका जो सबसे मेजर डिसएडवांटेज ये है कि इसको खाली स्मॉल साइजेस में ही ये बनाया जाता है एंड इसका एडवांटेज ये है कि it is suitable for high pressures में हम इसको इजीली यूज़ कर सकते हैं। इसको बेसिकली आपने जहाँ पे आपको काफ़ी माइन्यूट कंट्रोलिंग चाहिए होगी स्टीम स्टीम की, आपने वहाँ पे ये Valves देखे होंगे।
अब हम बात करते हैं प्रेशर रिलीफ Valves. ये बेसिकली आप सबने देखे होंगे केमिकल रिएक्टर्स के ऊपर ये इजीली अवेलेबल होते हैं। इसका मेन फंक्शन होता है आपको सेफ्टी एंड प्रोटेक्शन प्रोवाइड करना। इसका एडवांटेज ये होता है कि इसमें एक बार ये ऑपरेट होने के बाद में दोबारा स्प्रिंग नीचे की तरफ बैठ जाती है और आप अगेन इसको यूज़ कर सकते हैं। ये ऑपरेट होता है एक प्री डिटरमाइंड प्रेशर लेवल पे, जो आप इसको सेट पॉइंट देंगे ये उसके हिसाब से आपका ऑपरेट होगा। बट इसका मेजर डिसएडवांटेज ये होता है कि कई कंडीशंस में अगर आपकी स्प्रिंग की स्ट्रेंथ ख़राब हो जाती है तो ये आपका प्रॉपर तरीके से वर्क नहीं करता है। सो, ये कुछ मेजर डिसएडवांटेज होते हैं आपके प्रेशर रिलीफ Valves के। सो होप आपको आज का मेरा लेक्चर अच्छा लगा होगा। नेक्स्ट लेक्चर में I will be back with a new topic. Till then, good bye and have a nice day.